तो फ्रेंड जैमातदी फ्रेंड आदे के न्यू डिजाइन की स्वाटर बनाना बताऊंगी मैं दो साल से तीन साल के बच्चे के लिए स्टेप पर स्टेप मैंने इसको बना के बताया है बॉर्डर में कितने फंदे डाले हैं उपर कितने और बाजू में कितने डालेंगे और बैक पार्ट में तो इसको पूरा मेजरमेंट करके 8 पूरी स्वार्टी बनाएब तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं बहुत सुन्दर दो कलर से आप इसको बची उन से बना सकते हैं जो मैंने डिजाइन बनाएब उसमें एक-एक धारिये अलग-अलग उन से भी आप इसको बना सकते हैं तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज देखिया आज मैं आपको यह निव डिजाइन बनाना बताऊंगी बहुत ही सुंदर लगता है बना हुआ तो यह मैं बेवी के लिए दो से तीन साल के बच्चे के लिए हाफ बार्जो की स्वाटर बनाने जा रही हूँ तो इसके बॉर्डर में मैंने यहां पे 55 फंदे डाले और बॉर्डर के बाद यहां पे उल्टी स्लाई पे 10 फंदे बढ़ा लिए बहुत ही सुद्र डिजाइन है फ्रेंड ध्यान से देखे तो पहले सलाई हमसे इसे सीधी बना लेगे दूसरी सलाई पूरी उल्टी बना लें girdगे फिर तीसरी सीधी पुरोती उल्टी तो चार स्लाइयां ऐसे बना लीजिए आप फिर चार स्लाइयों के बाद ही जो दूसरा कलर है इससे हम डिजाइन बनाएंगे तो यह मैं बना लेते हूं ऐसे गैब में चार स्लाइएं फिर दिखाते हूं आपको डिजाइन बना रहा है अब देखे फ्रेंट चार स्लाइएं हमने इस बले कलर की लगा ली अब यह वाला डिजाइन बनाएंगे हम पहली स्लाइए जो भी आप दूसरा कलर लगाओगे पहली स्लाइए उसकी पूरी सीधी बना लेना ऐसे फिर दूसरी स्लाइए उल्टी दिखाते हूं मैं आपको छे स्लाइएं का यह डिजाइन है और छे स्लाइएं में एक कम्प्लीट हो जाता है तो यह पूरी श्लाई में बना लेती हूं फिर उल्टी दिखाते हूं अब दूसरी श्लाई देखे फ्रेंट इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें एक, तीन, पांच, साथ ऐसे फंदे डालने हैं तो आप ऐसे फंदे डाल लीचे तभी मैंने इसमें 65 फंदे डा ले हैं अब देखें पहला फंदा तो एजस्टिच है और एक हमारा इए डिजाइन का है तो यहांसे हमारा इजएन स्टार्ट होता है तो एक जाली बनाएंगे, एक फंदा बनाएंगे, एक जाली बनाएंगे, एक फंदा बनाएंगे, दूसरी सलाई है, ध्यान से देखिए, सभी फंदों पे हमने जालियां बना लेनी है, दो फंदे हम इस साइड प्लेन बनाएंगे, और दो ही लास्ट में हम प्लेन बनाएंग तो पूरी चलाई में आप ऐसे जालिय को बना लीजिए एक फंद debt बनाएंगे एक जाल बनाएंगे एक जाली बनाएंगे ऑशे करे फिर मैं एससे भी दिखाते हो अब लास्थ में देख लेजिए यहाँ जाली बनाई फिर एक पंदा बनाई फिर जाली बनाई और लाष्ट के दो पंदे हम ऐसे बना लेंगे अब देखिए डिजाइन की तीसरी सलाई इसी सिलाई पे डिजाइन बनेंगा देखिए इंपोर्टेंट है इस लाई तो यह जो और तीसरा ए वाला जाली वाला इन तीन का हम एक बनाएंगे ऐसे तो इस तीन का एक बना दिया फिर धागा आगे करेंगे ए प्लेन वाला है इसको उल्टा फिर धागा पीछे देखे एक जाली एक बीच वाला और फिर जाली इन तीन का हम एक कर देंगे सीधा फिर धागा सेंखर 1 2 3 को 5 3 को पीछए पनाएं BC करहा lah धागा अधर कर दो फेर था तुझा बत्व समय कर सकार दागा प्छी में थोड़ा सा हुआ पाला किम फिर यह यहांस से इसको आज़ो कर दिया में फिर उलटा धागा पीछे इनको लूज करेंगे तो पूरी स्लाई हम ऐसे ही बना लेते हैं एक फंदा उलटा तेन का एक, दो, तेन तो पूरी स्लाई में यह जैसे बना के कम्प्लेट कर लेते हूं Jadi पर चौती स्लाई दिकाते हूं अब देख़ेे पूरी सलाई हमने बना ली और लास्ट में आगे तो यह उल्टा बना लिया अब धागा पीछे करेंगे इन तीन फंदों का फिर से 1 बना देंगे सीधा ऐसे और ये वाला फंदा उल्टा फिर धागा एक पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे अब देखिए अब उल्टी स्लाई पर आगे तो ये स्लाई हम पूरी सीधी बनाएंगे ऐसे धागा पीछे करेंगे तो ये जो फंदा हमने उल्टा बनाया था इसको हम बना देंगे और जो तीन का एक करा था इसको हम स्लिप करेंगे इसको हम बनाएंगे इसको स्लिप करेंगे एक को बनाएंगे एक को स्लिप करेंगे पूरी स्लाई उल्टी बनाएंगे बस एक फंदा ऐसे पूरी स्लाई ये को प्रफी करेंगे पांचबी सलाई टो पूरी सलाई में इसा कि अगली छृटी सलाई दिखाती हूं और इसकी design की last line अब design की last line देखीए और छठी slide तो सभी फंदों को हम ऐसे यह ल्टा भून लेंगे जो हमने फंदा यहाँ पे slip करा था उसको भिएसे बना लेंगे पूरी slide ल्टी भून लेते हैं तो इसके साथ ही हमारा यह design यहाँ पे complete जाता है इसके बाद चार सलाईय हम दूसरे कलर से बनाएंगे फिर छे सलाईय हम इस कलर से तो ऐसे बनाते बनाते ही हमारा डिजाइन बन जाता है इस तरीके से हमारे बहुत ही शुन्दर डिजाइन बनता है तो एक बार जरू ट्राइ कीजिएगा अब देखिए फ्रेंड इसकी लेंथ मैंने कम्प्लीट कर ली है इक दो इद्दर पसओ पसिन दyजाइन में और भी अफिर पान्द गडरूर करेंगे तो देखिये अब यहां पर दूसरा करेंगे और इस्सें हम इद्हों कर्दे कंदेंगे पहले एक, दो, तीन, और पूरी स्लाई सीधी बना लेंगे और उल्टी स्लाई पे भी तीन फंदे हम कम करेंगे, तो पूरी स्लाई में बना लेती हूं, फिर उल्टी स्लाई पे दिखाती हूं, अब उल्टी स्लाई पे भी देखिए, तीन फंदे अब हम यहां पे बंद करें तो देखिए दो और तीन तीन फंदे हमने बंद कर लिए एक दो तीन यहां से आगे हम डिजाइन बनाएंगे तो तीन क्यूंगे अगली वार हमने दो करने फिर एक अब यहां से आगे में दो यहां से आगे हमने पूरी वार हमने इसके बाद दो फंदे हम कम करेंगे फिर यहां पिर एक क्या एक क्या उसके बाद आपे यह बैक पाट है तो बैक पर हमें चार रिजाइन बनाएंगे कि मुंडे की कटिंग के बाद चार बनाएंगे तो जब आ लिए एकना शेदिखाते हम आपको आपको फ्रेंट को आज देखियेगे अब हम यहां पर गला बनाना सिखेंगे तो सबसे पहले जो फंदे हैं इनको हम सलाई पे उथार लेते ह दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, तो यह जो धागा है यहीं पर है, तो यहीं से हब हम फंदे उठाना स्टार्ट करेंगे, तो देखें, पूरे राउंड में हम ऐसे फंदे उठा लेंगे, दो, तीन, चार, पांट, चे, साथ, आठ, नौ, दस, याब ग्यार, प्रा, ठाः्र, चो दड़र, घाद, fazendo, तो, रंदवट, ज़्धर, व्योजद्यन पतार्ट, यहीं सिद्डर्ट, श्यारी, व्योजद्ध्स, प्यार्छ, जuba ज्यक्तार्ट, है हम आठारा है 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 कि इस है कि इस अधीस और है हमारा मुंडे वाला फंदा तो बाइस अरे केहां गेप से उठाएंगे हम तेज तो तेज़ी फंदे हम दूसरी साइड से उठाएंगे और एक पार्ट के देखिए दो तेर चे साथ आठ नो दस बीस इकिस बाइस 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 पंदे यह तेज समने उठाए बाइस है और तेज से हम दूसरी साइड उठाएंगे तो बैक वाले फंदे भी हम ऐसे बना लेंगे और दूसरी साइड के भी उठा लेती मैं तेज फंदे फिर दिखाते हैं आपको आगे अब यह देखे फ्रेंड सभी फंदे मैंने उठा लिए अब हम सभी फंदों को उल्टा उल्टा बनाएंगे और चार पांच धारियां बनाएंगे तो यह हमारी पहली धारी अब सभी फंदों को यह जो हमारे बॉडर वाले फंदे और दूसरे भी सभी को हम बनाएंगे जो हमने फंदे उठाए होग Kollege दोनों साइड से मिल्टा उल्टा बना देंगे तो हमारी यह देखे पहली ही धारी आप बन गई तो इस तरीके से आप बना लीजिए चार धारी यह बनाने के बाद ने आपको बंद करना बताओंगे नियुटे हम ने बनाएं अमने बनाया पीछे वालब ओपर से उता दिया आएकशे अपडा जाएंगे पीछे बाल उपर से उतारते जाएंगे पूरी स्लाई में हम ऐसे करेंगे तो हमारे फंदे बंद हो जाएंगे सारे इसके साथ ही जब फंदे बंद हो जाएंगे तो हमारा एक गला भी बनके कंप्लेट हो जाएगा तो इस तरीके से आप ए सारे फंदे बंद कर लीजिए और इसके बाद फिर मैं आपको सिलना बताते हूं है जोटर देखे पीछे से हमारे फंदे बंद हो गए अब यह देखे फ्रेंड ए पूरा हमारा गला कंपलीट हो गया अब यहां हम बटन लगा के इसको सही से करतेंगे अब इसके बाद इसकी सिलाई करेंगे तो यह उल्टी साइड ऐसे बाहर के साइड करेंगे सीधी हम अंदर के साइड करेंगे और एक साइड से यहां से धागा खोलेंगे और इसको सुई में डालके फिर मैं आपको सीलना बताती हुए अब यह देखिए कैसे सीलेंगे हम दोनों पार्टों को ऐसे जॉइंट करेंगे दो बार यहां पर नोट लगा दिया अब देखिए सभी फंदों को दोनों साइड से सिलेंगे दोनों पार्टों से एक एक फंदा लेंगे जो यहां पर चोटी जैसी बने हुए है बस इसी को सिलते जाएंगे बहुत इजी है सुटर सिलना देखिए इसको मैं एक ही कलर से सिल रही हूँ है तो यहां पर दो कलर पर मैं एक से ही इसको सिलूंगे उपर तक बस इसी तरीके से आप इसको सिलते जाएंगे और कुछ भी ने करना है दोनों साइड से ऐसे मिलाते जाना है और यह डिजाइन भी आपस में मिलने चाहिए आगे पीछे ने सिलना है ऐसे ऐसे मिला लेजे, डिजाइन आगे पीछे ने सिलना है हमने तो एक दोनों साइड में सिलना है सिल के फिर आपको इसका फाइनल लूप दिखाते हैं ऐसे के ऐसे सिलते जाये आज देखिए फ्रेंड मैं बच्चों के लिए फुल वाजू की स्वाटर बनाना बताऊंगे आपको एक वाजू देखिए बना के मैंने यहां पे जॉइंट कर ली है दूसरी वाजू देखिए कैसे बनाएंगे हम यहां पे आप 36 फंदे ढाल लीजिए बौडर में 36 फंदे ढालने के बाद इस वाली अस लाई पे यहां पे आप आठ फंदे बढ़ा लीजिए 44 फंदे तक हमारे यह हो जाएंगे फिर हमने यहां पे 30 सलाई आऻं बनाई तीस लाईयों तक हमने कोई फंदा नहीं बढ़ाया तीस लाईयां बनाने के बाद फिर एक फंदा हमने इस साइड बढ़ाया एक इस साइड फिर एक इस साइड एक इस साइड इस कलर में हमने दो बार फंदे बढ़ाये सिर्फ यहाँ पर उसके बाद इस वाले में हमने हर एक छटी स्लाइब में फंदे बढ़ाए हैं तो हमारे 56 फंदे हो गए हैं टोटल सारे फिर हमने तीन फंदे यहां से बंद करें तीन यहां से बंद करें तीस लाइएं हमने फिर यह बनाई तीस लाइएं बनाने के बाद फिर तीन तीन फंदे हमने तीन करना है यह हमने कि ऐसे वाला डिजाइन इस में डाला है दोनों साइड फ्रंट और बैक में तो यह पहले में आपको सीधा करके दिखाते हूं थोड़ा सा गले का मेजर्मेंट भी बता देती हूं अभी मैं सिलना बताते हूं आपको यह कैसे हमने बाजो जोड़नी है तो यहां पे जब हम मुंडे की कटिंग करने के लिए यहां पे पहुंचते हैं तो उसके साथ ही हमें यहां पे गले का यह बटन वाला पार्ट भी बनाना होता है तो इस पे हमने साथ फंदे रखे हैं और त्थ पंदे फंदे बनातों हमने देंग लाएंग लुषिक्त करने साथ पनदों हमने जे यह दिजाइन बनाई है पिर हमने एक साइड पहले बनाई है यहां से तीन पंदे बनाकरें मुंड़े की कटिंग यांट के लिए पहली स्लाइच में पिर तीसरी में दो फीर एक ऐसे हम ने यहां पर एक दो तीन चार पॉंच छे साथ शाट दर नौ-ड़ द दस धारीय बनाने के बाद यहांपर बटन होल बनांने के बाद फिर मने गला dob ad सबकिछ हैं गल्णायों के इन इसमें कर दोर से कड़िक हो तो यह हमने करना सब्सक्राइब मतलब गपढ़ सब्सक्राइब करें अधिस होज़ेए और यहां ट्रजाइब शुटने सब्सक्राइब करanna में वने पंदिट है लिए ट्सवाओ ठीक है सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो अब फ्रेंड हम इस वाटर सिलना बताते हैं आपको, पहले हम बाजू जोडना बताएंगे, तो देखिए, यह दोनों साइड से खुली है, तो अब हम यहां से, ऐसे इसको जोइंट करेंगे, यह वाला कोना और यह वाला, ऐसे मिलाएंगे इसको, और पूरे राउंड में पहले हमें बाजू सिलेंगे, उसके बाद फिर हमें इस वाटर का नीचे वाला पाट सिलेंगे, तो देखिए, ऐसे इनको मिलाना है, अच्छे से, पूरे राउंड में ऐसे हमने इसको सिल देना है, ऐसे सिलने से, कोई भी टांका नजर नहीं आता, चाया आप इस कलर से सिल हुआ है, चाया दूसरे कलर से, यहां पर कोई टांका नजर नहीं आएगा, कि कहा हमने, कौन से कलर से इसको सिला है, बस इस तरीके से आप इसको पूरे राउंड में सिल देंगे, दोनों साइड से, एक वार ऐसे, और एक वार पीछे से, फिर एक वार यहां से, तो पूरे राउंड में हैं सिल के फिर आपको नीचे वाले साइड दिखाते हुआ इस अब इस तो मैं सील लेती हुआ अब देखिए फ्रेंड यह पूरे राउंड में मैंने एसे सिल लिया इसको अब इसको ऐसे फोल्ड करेंगे तो हमारी यहां से जोड़ेंगे अब देखिए अब यहां नीचे से मैं ए फोड़ा सा सिल दिये है तो इसको आगे सिलना बताती हुझा आगे हम कैसे सीलेंगे जैसे हमने बाजू सी ली वैसे इसको सीलेंगे अब कलर से कलर ऐसे मिला देंगे अब देखिए ऐसे सीलेंगे इसको उपर तक सील लेते हैं जितना हमारे पास धागा है फिर मैं दूसरी साइड से आपको सीलना बताती हुए बाजू हम उपर की साइड से सीलेंगे अब देखिए यहां तक तो हमने सील दिया अब इस वाले कलर से हम यह वाला सीलेंगे क्योंकि यह बिल्कुल प्लेन है तो प्लेन पे दूसरा कलर पे दिखेगा तो इसलिए हम इस कलर से इसको सीलेंगे दोनों साइड से ऐसे जॉइंट करेंगे और नीचे तक इसको इसी कलर से सील देंगे आपको आगे हम कैसे सीलेंगे इसको तो पहले में इवाला सील लेते हूं इसको भी वैसे सीलना है दोनों साइड से अमने ऐसे फंदे लेते जाना है और नीचे तक इसको तुझी सीलते जाना है अब देखे इसको जो धागा बच्चा हूए है जब हम फंदे डालते हैं तो यह दागा बच जाता है तो यह वह दोना हम एक नोट लगा देंगे पहले हैं और एक दागा यहां से काटेंगे एक कुणा हमने काट लिया और इसको अब हम सुई में डालेंगी करेंगे इसी से सिलाई करतेंगे अब अब देखिए अब यहां से सिलेंगे अब ऐसे जॉइंट करेंगे तो तीन बार अच्छे से अब जो धागा बचा इसके साथ इसको ऐसे जॉइंट करतेंगे नोट लगा जाएंगे और यहां से काटके फिर में सीधा करके दिखाते हूं अब यह कंप्लीट हो गई है देखिए बाजू और यह पूरा सिल्के हमने इसको कंप्लीट कर दिया एक ही बटन गाया आप यहां दो बटन लगा सकते हैं तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को थें